नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। पितृपक्ष या श्राद्ध पक्ष की शुरुआत इस साल 17 सितंबर से हो रही है, जिसका समापन 2 अक्टूबर को हो जाएगा। श्राद्ध पक्ष में पितरों से निमित्त पिंडदान, तर्पण आदि जैसे कर्मकांड किए जाते हैं। इसी तरह श्राद्ध में भोजन कराने का भी विधान है। मान्यता है कि श्राद्ध में कराया गया भोजन पितरों तक पहुंचता है और उनकी आत्मा तृप्त होती है। ऐसे में आइए जानते हैं पितृपक्ष के दौरान किसे और किन चीजों का भोजन कराना चाहिए और भोजन कराने का क्या नियम है। श्राद्ध का भोजन अन्य दिनों की तुलना में अलग होता है। इसमें लहसुन, प्याज, मसूर दाल, मांसाहार आदि वर्जित होते हैं। श्राद्ध का भोजन 5 जगहों पर निकाला जाता है। ब्राह्मणों को भी श्राद्ध का भोजन कराया जाता है, लेकिन श्राद्ध में केवल भोजन पकाने ही नहीं बल्कि परोसने के भी कुछ नियम और विधियां होती हैं, जिसका पालन जरूर करना चाहिए। जैसे श्राद्ध पक्ष में पितृ पात्र यानी पितरों के लिए परोसी गई थाली को हमेशा उल्टी दिशा रखें और भस्म की रेखा बनाएं। भोजन परोसने के लिए केले के पत्ते पर या मोहा नाम के वृक्ष के पत्तों से बनी पत्तल का प्रयोग करें। श्राद्धीय ब्राह्मणों की थाली में भूल कर भी अलग से नमक नहीं परोसना चाहिए। पके हुए अन्न जैसे लड्डू आदि को हमेशा हाथ में परोसें। भोजन परोसने के नियम भी जान लेते हैं। श्राद्ध के लिए थाली के बाएं, दाएं, सामने और मध्यान्ह चारों भागों में पदार्थ बताए हैं। सबसे पहले थाली में देसी घी लगाएं। मध्य भाग में चावल परोसना चाहिए और खीर, भाजी, तरकारी आदि को दाईं ओर परोसें। इसके बाद नींबू, चटनी व कचूमर को बाईं ओर परोसें। सामने सांबर, कड़ी, पापड़, पकौड़ी, उड़द के बड़े और लड्डू जैसे पदार्थ रखें। आखिर में चावल पर देसी घी और बिना तड़के वाली दाल परोसें। इन बातों का भी विशेष ध्यान रखें, जैसे श्राद्ध में बनने वाले भोजन में कम से कम कोई एक ऐसी चीज जरूर बनाएं जो आपके पितृ को पसंद थी। श्राद्ध का भोजन परोसते समय मन में भेदभाव की भावना बिल्कुल ना रखें। जब तक श्राद्ध विधि पूरी ना हो जाए, घर के छोटे बच्चे, अतिथि या किसी भी अन्य सदस्य को अन्न ना दें। तो ऐसे में आप इन बताए गए उपायों को करके और अपने पितरों को उनका पसंदीदा भोजन करा करके उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं और उनका आशीर्वाद पा सकते हैं। खैर, इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.